नमस्कार दोस्तों इनकी आयू 36 एर है 36 एर धन रेखा का ओफशुट भी करोडों का फायता दिलाता है वो इनके हाथ में टीनेज के बाद की जो एज होती है उसमें आपको दो ओफशुट और दो छोटे-छोटे ओफशुट इनके हाथ में दिख रहे हैं और इनको करोडों का बेनिफिट उस समय इनके जीवन में हुआ है करोडों का धन रेखा का ओफशुट इनके जुपिटर माउंट पर फिश्चाइन है जो ग्यान दिलाती है इनके चंद्रपरवत पर भी फिश्चाइन है यह अपने जीवन में 36 साल के उम्रम है जिसमें ये 5 साल से अभी वर्तम यानि हाथों पर जो साहिने होती है वो क्या इफेक्ट दिलाती है जिसको रियल में पामिश्ची में इंट्रेस्ट है उसको ये वीडियो देखना बहुत पसंद आएगा और इतने सारे ओफशुट है इनके जीवन में कि वो जब ओफशुट चालू होंगे तो इनका जीवन जिंगा लाला हो जाएगा यानि इतना उत्तम प्रोग्रेस इनको मिलेगा उसके सामने धन रेखा का कॉम्बिनेशन भी आपको दिखाऊंगा यानि यह एक हाथ गागर में सागर है इतने में आप समझ जाओ जब किसी व्यक्ति के हाथ में सीधी या धनुशागा रेखा हो तो व्यक्ति बहुत जादा समझदार होता है और जीवन में जो अपरचुनिटी आती है उसे ग्रेव कर गया आगे बढ़ता है यह पूरा स्क्वेरिश पाम है ऐसे लोग मेहनती होते हैं और मैनत करके अपने नेजर होता है उंगलिया छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या जादा रहती है और फास्ट नहीं लेने वाले होते हैं और फैलेंज बड़े है तो थोड़े से एनालिटिकल भी होंगे और इस तरह के अगर पोर हो उंगलियों के तो पॉलिटिकल के फॉलोवर होते हैं जैसे हो संभालते हैं और चोटी उंगली के बदले यह जो सुरी के उंगली यह काफी बढ़ी है यह हिमती सभाव देती है वेड़ती को जिब में 50,000-50,000,000 की रिस्क लेनी हो तो आसानी से लेते हैं और चोटी उंगली भी लगबग फर्स फैलें तक पहुच रही है तो डॉक्मेंटेशन फाइलिंग चीजों को संभाल कर रखना याद्शक्ति मनी मैनेजमेंट और अकाउंट यह सारी चीजों में च्छोटी उंगली में नाकून बड़ा दिख जाए तो समझ लो वो दूसरा भी वीडियो देखते हैं और यह यूटूब की खासियत ही है एक पामिश्टी का वीडियो देख लिया तो पिछे-पिछे कई पामिश्टी चैनल वाले वीडियो आएंगे इसमें कोई गलत भी नहीं है बुद्परवत पर बहुत सारी लाइन है ठीक है बुद्परवत यहां से थोड़ा सा दबा हुआ है तो मन की बाते नहीं कर पाता है पर इतनी सारी लाइन हो तो बिजनेस माइंडेड होता है कि दूच्यार दें भाशाओ का जानकार होता है व्यक्ति बुलने ना आया तो समझ में तो आती है और यह लाइने सुन्दर दाभी देती है यहां पर अगर यही परवत यहां से उभार होता तो ज्यादा सुन्दर होते थे यहां पर जब उठाओ होता है तो व्यक्ति नाम के प्रति ज्यादा जागरूप होता है चोटा भी काम करें तो मन करता है नाम होना चाहिए यहां पर बड़े-बड़े स्क्वेर साइन है तो इंटरनेशनल लेवल का काम होता है और इनका था भी और आगे होगा भी उसमें कोई किन्तु परंतु नहीं अब इनकी साइन है देखने की और चलते हैं और अपनी आयसे अधिक अच्छी तरह रहते हैं स्क्वेर साइन वाले आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में मैं सब कुछ जिंगा लाला है इनको क्या प्रब्लम है यह देखिए कितनी बार एक रेखा से बड़िया सी फिश साइन बनी हुई है कितनी सुन्दर साइन है यह हंडेट परसेंट इनको अरपती बनाएगी यह साइन एक यहां पर भी है एक यहां पर भी है देख यहां पर है और एक इसके पास में भी है एक इनकी इस जगह पर भी है सनलाइट पर सनलाइन मर भी और वह फोटो में पश्टता से नहीं दीख रहे इसके लिए मैं जिक्रें नहीं कर रहा हूं यह ऐसे भी है इतनी पश्ट नहीं शो हो रही है तो इसके लिए मैं शो नहीं कर रहा हूं शनी परवत फ्लैट है तो वेक्टि को आलास क्या होता पता ही नहीं होता जुपिटर माउंट टिल्टेड है यह वेक्टि को पारिवारिक और सांसारिक समस्या देता है और बच्पन में सर पे जोड से लगाओ तो सांसारिक यानि पत्ति बत्नी के बीच में कोई प्रॉब्लम नहीं होता पर पारिवारिक समस्या तो रहती है और परिवार में एक्सपेंस भी अच्छा घासा होता है ऐसे लोगों का मैं यहां पर फिश्चाइन है जब जीवन देखा पर आऊंगा तब इसके बारे मैं जान करी दूंगा यहां पर ट्रैंगल है यहां पर स्क्वेर साइन है अब ट्रैंगल का मतलब होता है पॉलिटिकल या सरकारी लाब बहुत आसानी से इनको प्राप्थ होते और ना भी प्राप्थ हो यानि उस लेवल का काम ना हो तुभी आम लोगों से ज़्यादा यह लोग संपन होते हैं और स्क्वेर साइन का मतलब है बत्तीस के पहले कोई ने कोई प्रापर्टी और च्छतिस साल में ऑथरिटी पोजिशन पर आना है एक लाइन डो लाइन तीन लाइन चार लाइन ये व्यक्ति को मल्टिपल इंकम के सुरोथ देती है पामिस्ट्री एस्ट्रोलोजी स्थर के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है सेवा अंगल उभारवाला है तो जब इस तरह का उभारवाला हो तो व्यक्ति एक साथरिक उर्जा जो होती है वो सैनिक की तरह या स्पोर्स परसंट की तरह होती है हाँ इन में एक माइनस पॉइंट होता है टीनेज में या बच्पन में गालिया भरपूर देते जैसे जैसे उमर बढ़ती है गालिया कम होती है और फिर जब बुढ़ा पाएगा हाथ-पैर नहीं चलेंगे उस समय गालिया जादा देंगे यह इनका सबसे बड़ा माइनेस पॉइंट होता है पर सारे रिकूछा भर पूर होती है बारी मंगल भी अति उत्तम इस तरह का बारी मंगल हो जब किसी से मिलता है एनर्जी के साथ मिलता है सामनेवाला कमफोटेबल फिल करता है और संकट के समय वेक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है चंद पर बर पर देखिए कितना बड़ा ट्राइंगल है और मैं आपको फिश रैन भी दिखाऊंगा यह देखिए जिसको भी स्क्रीन शॉट लेना हस्यासे ले लिजे यह इस जगह पर है और एक छोटी यहां पर भी है यह रही एक छोटा सा ट्रैंगल यहां पर भी है और यहां पर जो स्क्वेर है यह भी इंटरनेशनल लेवल का काम रेक्टी को करवाती है और चर्नवपरवत भी अत्युत्तम है तो ऐसे लोग बहुत अच्छे परचेसर होते हैं बारगिनर होते हैं पानी अच्छा लगता है दूट से बनीवस्तों अच्छी लगती है नीणे शक्ती अच्छी होती है नहीं नहीं चीज़े करने का शौक होता है शुक्रपरवत पर भी पारिक लाएने ये वेक्ती को शेयर सेट्में इंट्रेस दिलाती है और शुक्रपरवत भी अति उभार वाला है इस तरह का शुक्रपरवत होतो लगजरी लाइफ जीता है वेक्ती और उसे शौक भी होता है और उसे पूरा भी करता है ऐसे लोगों को पसीना भी खुबाता है पर ये सब के साथ लागों नहीं होता और मैग्जिमम लागों होता और इनको गर्मी पसंद भी नहीं होती अच्छा नहीं लगता गर्मी में रहना और ये फोर्क बना हुआ है ये वेक्ती को यात्रा भी भरपूर करवाता है पूरी कव ले रही है और यहां से वापस एक डिवाइडेशन है अब इस लाइंग के दो मतलब गिन सकते हम पॉलिटिकल लाप, सरकारी लाप जो भी कारे करेंगे बड़े स्तर का और ससुराल पैसे वाला या साधी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है तो चार में से किसी को चारो लाप मिलते हैं किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाप प्राप्त होता है और इसको एक हार्ट लाइन का भी पार्ट गिन सकते हैं यानि ऐसे लोग भाउग भी होते, भरों से लाइक भी होते, भाउग भी होते, भाउग भी होते, भाउग भी होते, यानि लोग इनका फाइदा भी उठा दे, ये भी देखा गया है, और उसके बाद, 32 के आसपास, ये ब्रेक हो रही है, हाट लाइं, तो यहां से इनका पैसे की तरफ ज़्यादा जुग गया होगा और ये जो नीचे जाने वाली लाइन है ये बित्रों को सके समुद्धे को पैसा देते वो पैसा वापस नहीं आता ये लाइने माबाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है अब माइन लाइन में दोनों में गैप है ये जब गैप हो वेक्षी जिद्धी होता है किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद नहीं आता पर परिवार को जुरत पड़ी तो सबसे पहले ये लोग पड़े रहे ये भी देखा गया है और एक छोटा सा यहाँ पर प्रेशर यह भी बना था ये बना होगा 31 से 33 के बीच में ये पिरियड काफी हो सकता है एकाथ दो साल प्लस माइनस पर ये दो धाई साल इनकी काफी प्रेशर में गय होंगे और जुपिटर से निकल रहे हैं माइन लाइन रिवेक्ति को अती महातु खांची भी बनाती है अब आपको मैं फिसेन दिखाता हूँ ये देखेंगे यहाँ पर इसको भी स्कीन शॉट लेना है ले सकता है ये वेक्ति को ग्यानी बनाती है स्क्वेर काफी है मैं इसके बारे मैं बता चुका हूँ ये ट्रेंगल भी है जो एक और ट्रेंगल बता चुका हूँ मैं अब जीवन रेखा पर 23 के आसपास एक राहू रेखाने काटा था इनको उसके बाद उसके आसपास में कोई नियर एंड एरर की भी डैथ हुई होगी उसके बाद ये लाइन ने इनके जीवन में साधी कराई एज उफ 29 के आसपास फिर बहुत बढ़ी रावू रेखाई देड़ साल के बाद उसके बाद continue राव रेखाई है अब टू 38 तक मोटİ राव रेखाई है तो 38 तक ये राव रेखाऊ का वार continue चाल दो है और मोटी मोटी है तो ये पेंदेगी इनको उसके बाद जो राओ रेखा है वो लाइट है 41 तक राओ रेखा है वो लाइट है उसके बाद ये हलकी हलकी राओ रेखा है वो इतना पता नहीं चलेगा और इसी के आसपास दो नियर एंड इरर की भी डैथ possible है इनके जीवन में और उसके बाद देखिए कितने आफशुट मैं आफशुट दूसरे फोटोग्राफ में बहुत अच्छी तरह से दिख रहे है खली काउंटिंग करते रहेंगे हम ये 43 से चालो हो रहे है एक दो टीम चार पाँच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चाओदा पन्रा सोला सत्रा अट्रा उन्नीश वीश इक्किस बाइस तेश इतने सारे आफशुट है इतने सारे और इनकी जीवन रेखा चंद्रपरवत की और जा रही है या तो अपने जनस्थल पर काम करते होंगे तो दूर का काम करना चीए या जनस्थल से दूर काम करना चीए ये इतने सारे आफशुट और साइने भी भरपूर है तो ये थाउजन परसेंट अरपती बनेंगे थाउजन परसेंट उसमें कोई किंटु परन्तु नहीं यहां से इनका जो जीवन एक अच्छे मोर पर आएगा जो देखने लायक होगा अब इनके धन रेखा पर जो आफशुट है उसका जिक्रकत था आपको और उसके बाद पहले इस पर जाने के पहले उसके बाद कोई ऐसी हेवी राव रेखाए नहीं है जिसका मैं जिक्र करूँ राव रेखा है तो इनको पता भी नहीं चलेगा कि कुछ हो रहा था और छोटी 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 राव रेखाए है और जब जीवन सफलता की और बढ़ता है तो छोटे छोटे विगन आएंगे जैसे चीटी ने काटा इस तरह का रोल होका अब मैं धन रेखा पर जो आफशूट है वो दिखाता हूँ यह देखिए और इससे भी अच्छा फोटो है मैं उस पर भी ले जाओंगा यह जो आफशूट है यह आपकी धन रेखा को काट नहीं रहे यह धन रेखा से निकल रहे यह धन रेखा से उपर की तरफ जा रहे यह दो आफशूट ने इनको करोडों का बेनिफिट दीला है था करोडों का और यहाँ पर धन रेखा दमदार नहीं अब मैं औरिजिनल धन रेखा के पौटो पर लेकर जा रहा हूँ यह देखिए धन्द रिखा में कोई दम नहीं है कोई दम नहीं है यह देखे यह तो कट था यह दो बड़े ओप्षुटों ने इनको बहुत बेनिफिट दिलाई और उसके बाद भी यह दो छोटों ने भी बेनिफिट दिलाई होगी तो यह पिरियड इनके लिए गोल्डन था पर धन्द रिखा में कोई दम नहीं था देखे पूरी खराब धन्द रिखा है पूरी खराब है तो यहां पर इनों ने अच्छा खासा पैसा कमाया और उसके बाद इनकी ग्रोथ रुक गई इनके लिए वो भी आश्रिका सब्जेक्ट था कि ऐसा क्यों हुआ जीवन में अब यहां तक धन्द रिखा में दम नहीं है अब तो यहां तक और उसमें कट भी लग रहे और यह एज होगी लगबग 41 38 से थोड़ी सी ग्रोथ दिखेगी पर कट लगेंगे तो जो कमाएंगे वो चला भी जाएगा पर यहां से जो इनको ग्रोथ मिलेगी और यह investment line है यह age of 45 या 46 से आसपास investment होगा इस line पर यह 45 में investment होगा और इस जगह पर 41 पर या 42 के आसपास investment होगा अब यहां पर जो यह business चालू करेंगे करेंगे वो अप टू एज 47 तक चलेगा और उसके पहले और एक बिजनेस चालू करेंगे 45 के आस-पास से वो दो-धाई साल अच्छा चलेगा और बीच में छे महिना अच्छा नहीं चलेगा और फिर वापस अच्छा चलेगा अप टू 56 तक फिर 56 से और नहीं लाइने पैदा होगी और यह जो लाइन है यह 58 से बहुत ज़्यादा पैसा देगी और इदल भाग्योदय इदर इनके अलग-अलग समय पर भाग्योदय होते जाएंगे ऑफशूट अलग भाग्योदय देंगे इनको धन रेखा का भाग्योदय 58 के आस-पास या 57 से है और यह जो धन रेख है यह बीच मैं है बीच-बीच मैं भिजनेस थोड़ा सा स्लोक भी दिखेगा इनको रूक-उर भी चलेगा एक सिजनल बीजनेस होता है उस सबसे रहेगा इनका और फोटी एड के आस-पास से थोड़ा सा और मजबुत आएगा फिर रूक-़ुक कर नहीं चलेगा और फिर से भी अच्छा ही है कोई तो ओवरल देखे तो यह हंडेट परसेंट अरब पती तो बनेंगे कि इसमें कोई दोर आये नहीं है साइने भी अच्छी है और शुट भी भर पूर है तो यह सारे बेनिफिट इनके हाथ में है पर समय सुरू होगा एज 41 के आसपास से इनका भाग्योदय चालो होगा 57 से चालो होगा 57 या 58 पर ओवरल देखा जाए तो जीवन बहुत उत्तम रहेगा कोई उसमें किस्व परणतु नहीं हाँ वर्तमान 41 तक तो संगर्स है है और है तो आशा रखता हूं इनके सभी प्रश्ण के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोको का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद